है तो इमिर्टी जो है उस नंबर पे ओंट्प करके जो है अपनी बात को रख सकता है तो सरकार वहाँ की जो है यह मुल्क है यह हम सबों का हम कहीं भी जा सकते हैं कोई हमारे यहां भी आ सकता यह तो खुप्षूरूरित है। लेकिन लाडू में अगर कोई इस तरह का काम कर रहा है तो हम लोग तो बार-बार कहेंगे कि उस पर कठोर कारवाई वहां की सरकार को करना के लिए में अगर कोई विवाद अगर कोई उत्पन हो रहा है वहां नहीं वहां लेकिन बाते चल रही है तो इसको सॉट आउट करने के लिए कुछ स्टेप उठाना चाहिए न वरकल्स तो आ रहा है वहां तो जाने दिए तीम गई है जब टीम गई है जो रिपोर्ट होगा उसके विदान सांव में और वी विपक्ष को कहा था कि अगर कोई इसके अलावा भी बात होगी तो सरकार जो है इसको टॉल्रेट नहीं करेगी चाहिए की सरकार हो या वहां की सरकार हो तो जो बाते उठी थी तो हमने बोला भी था कि कोई डिटेल होगा तो आप उपलब्द करा विजय चौदरी जी ने भी कहा था और माने मुख्वंति जी ने इसको देखते वे टीम भेज भी दिया है तो हम लोग तो इस मामने को अगर कोई बात है इस तरह की तो हम लोग की दो चार न्यूज चैनलों में देख रहे हैं कुछ मजदूरों का जो ब्यान है वो देख रहे है कि भाई रिलो स्टेशन के बाहर जो बात या रही है तो इसमें सरकार गंभी रहे तभी के तेंग भी देखांगे उनका ब्यान जो है वो छपा और है तो उसमें ये कहा गया है उस ब्यान में कि जो बीजेपी के बिहार प्रदेश अध्यक्ष उन्होंने वहां के प्रदेश अध्यक्ष को फोन किया और वो प्रदेश अध्यक्ष जो बीजेपी के हैं उन्होंने कहा है कि ऐसी कोई घटना वहां नहीं हुए और ये बात जो है ब क्वाण क्या बोलता है नहीं बोलता इससे हम लोगों को मतलब नहीं लेकिन सचाई क्या है ? सचाई को पता करते हुए जो है हम सभी लोग जो है , हमारी सरकार पाननी मुखमंत्री जी ने तीन को भीजा है, जब सच्चा ही सामने आ जाएगी, तो अगर सर जो है करवाई की जाएगी, और साती सार, हम लोगों के सरकार के बात करने का ये फल निकला, जो भी मजदूर अगर वहां सहमे हुए हैं, या डरे हुए हैं, तो दो जिलो का जो जिलाधिकारी हैं, उन्होंने पाच्छी नंबर जो है, वो उपलब्द करा रखे हैं, कोई भी अगर कोई फसा है कहीं, तो इमेडिटली जो है, उस नंबर पे कॉंटाक्ट करके, जो है अपनी बात को रख सकता है, तो सरकार वहां की करवाई हैं, तो बिहार की लोग वापस जा सकते हैं, तो भूली करते जा सकता है, अब यही हम सवाल उल्टा हम फेड़ के पूछे, कि तामिलनाडू के लोग अगर यहां आना चाहें, तो कोई एक अगर गलती करेगा, तो पुरा राज दोशी कैसे हो सकता है, अगर बिहार में कोई एक आदमी अगर कोई गलती करेगा, तो बिहार दोशी नहीं अगर theor हम सब का मुलक है, यह सबॉका का देश है, हम कहीं भी जा सकते हैं, कोई हमारे यहां भी आ सकता है, यही तो खुब सूरती है, लेकिन अगर कोई अगर तमिलाडू में अगर कोई इस तरह का काम कर रहा है, तो हम लोग तो बार-बार कहेंगे कि इस पे गठोर कि सरकार को करने को फिर भी ये दो राज्यू का मामला है तो इसमें भाई भाई भारत सरकार का किया क्या क्या की दिए मामले में भारत सरकाल की भूमिका बंतिया की निए बंतिया जब दो राज में अगर कोई विवाद अगर कोई उत्पन हो रहा है वहां नहीं वहां लेकिन बाते चल रही हैं तो इसको सॉट आउट करने के लिए कुछ स्टेप उठाना चाहिए ना हम लोग तो तीम भेजने सारा चीज ह लेकिन इस तरह करें हम बार बार के हैं कोई भी कहीं भी इस देश में रहकर के घ्रेन ना खेलाने का काम करें समाज को बाटने का प्रयास करें इसे आपको सवधान देखेंगे पूलिस ने पहले बोला कि तमिल्नाडू पुलिस का मानना ये है कि वहां ऐसी घटा नहीं है कि हम अपने तरफ से नहीं कह रहे हैं हमने जो विधान सबामे भी कहा वह यही बात है कि जो डीज़ीपी जो ब्यान है वो नहीं मान बीज़ीपी और कई ऐसे वीडियो जो हम लोगों के समक्षाएं हैं हमने भी देखी है इसलिए हम लोगों ने टीम भेजा है तो हम तो जनकारी प्राप्त कर लें और अगर केश हुआ है कोई मुकदमा अगर फियर हुआ है टुटर अकाउंट तो बीजिपी को उसका जवाब देना चाहिए तो इसमें अगर सचाही है तो इसमें कोई दिक्कत वाली तो बात को नहीं